यह गाना दशकों के बाद भी सभी के जहन में ताजा है। साल उन्नीस सौ अस्सी में निर्देशक फिरोज खान की फिल्म कुर्बानी का जब यह गाना लोगों के सामने आया तो इसने देश विदेश में सनसनी पैदा कर दी। हर एक की जुबान पर यही गाना था।
फूल को बहार, बहार को चमन, दिल को दिल।
पूरे भारत में इसी गाने की चर्चा हो रही थी। लोग हैरान थे कि भारत में सबकी जुबान पर चढ़ जाने वाले इस गाने को किसी भारतीय गायिका ने नहीं बल्कि पाकिस्तान की पॉप सिंगर Nazia Hassan ने गाया है।
आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात बन जाए।
सिर्फ नाजिया की आवाज पर ही नहीं पर लोग उनकी उम्र सुनकर के भी दंग रह गए थे। नाजिया की उम्र उस वक्त महज पंद्रह साल की थी। इस एक गाने के बल पर दुनिया भर में छा जाने वाली Nazia Hassan को कुदरत ने मादक आवाज और बेमिसाल खूबसूरती से नवाजा था।
डिस्को दीवाने, आहा आहा।
लेकिन उनको महज पैंतीस साल की छोटी सी उम्र दी और उस छोटी सी उम्र में भी उनको पांच साल लंग कैंसर और पति की ज्यादतियों को झेलते हुए बहुत ही कष्ट में गुजारने पड़े। इस वीडियो में मैं आपकी दोस्त और होस्ट स्तुति उसी गायिका के सिंगिंग कैरियर और जीवन के बारे में बात करने जा रही हूँ, जो पेशे से सिंगर, लॉयर और सोशल एक्टिविस्ट थी और जिनके जीवन में कई उतार चढ़ाव रहे।
मचती है हलचल हलचल।
तीस साल की उम्र में उन्हें कैंसर का पता चला और इसके पांच साल बाद उनका निधन हो गया। मौत से दस दिन पहले उनका तलाक हुआ था। इस वीडियो में Nazia Hassan के प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ के बारे में जानेंगे और भी बहुत कुछ, तो आप कीजिए थोड़ा इंतजार और बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, नाजिया पॉप सिंगर थी। नाजिया ने अपने करियर की शुरुआत महज दस साल की उम्र से कर दी थी। फिरोज खान ने नाजिया को पहली बार लंदन में एक पार्टी के दौरान सुना। उन्हें नाजिया की आवाज इतनी पसंद आई कि उन्होंने नाजिया को अपनी फिल्म कुर्बानी में गाने का मौका दिया। इस समय नाजिया महज पंद्रह साल की थी। फिल्म कुर्बानी में फिरोज खान, विनोद खन्ना, जीनत अमान, अमजद खान, अमरीश पुरी और शक्ति कपूर जैसे स्टार्स थे। लेकिन इस फिल्म की कामयाबी का एक बड़ा श्रेय pakistani Singer नाजिया ले गई। असल में ये गाना सालों तक डिस्को और वहां से निकलकर लोगों की आम पार्टियों में सबसे चुनिंदा गाना बन गया।
ओ आप जैसा कोई मेरी।
इस गाने के लिए उन्हें बेस्ट प्लेबैक सिंगर का फिल्म फेयर अवार्ड भी मिला। इस फिल्म के अन्य सभी गीत भारत के प्रसिद्ध संगीतकार कल्याण जी आनंद जी ने Asha bhosle, Mohammed Rafi और अन्य प्रसिद्ध गायकों से गवाए थे, लेकिन उन्नीस सौ अस्सी में सर्वश्रेष्ठ गायिका का पुरस्कार Nazia Hassan को मिला। नाजिया की मां मुनीरा बजीर हसन ने बताया कि जिस दिन यह गाना रिकॉर्ड हुआ था उस दिन नाजिया स्कूल यूनिफॉर्म में थी। आधी छुट्टी के बाद रिकॉर्डिंग स्टूडियो गई। उन्होंने उसी समय गाना रिकॉर्ड कराया। इस गाने को रिकॉर्ड करने के बाद नाजिया अपनी पढ़ाई में व्यस्त हो गई और उन्हें याद भी नहीं रहा कि उन्होंने किसी भारतीय फिल्म के लिए कोई गाना गाया है। जब फिल्म रिलीज हुई और गाना लोकप्रिय हो गया, तब एक दिन राज कपूर का फोन आया और उन्होंने कहा कि फिल्म फेयर अवार्ड कमेटी ने निर्णय किया है कि इस साल के बेस्ट सिंगर का अवार्ड नाजिया को दिया जाए। क्या आप लोग यह अवार्ड लेने आ सकते हैं? जिस उम्र में Nazia Hassan ने सर्वश्रेष्ठ गायिका का फिल्म फेयर पुरस्कार हासिल किया था, वह इस पुरस्कार के छियासठ साल के इतिहास में दोबारा कभी नहीं हुआ। मुंबई के जिस होटल में Nazia Hassan ठहरी थी, वहां भारतीय मीडिया रिपोर्टरों का तांता लग गया। नाजिया को यह पुरस्कार खुद राज कपूर के हाथों से मिला। इसके बाद बॉलीवुड में शोमैन कहे जाने वाले राज कपूर सहित फिल्म उद्योग के हर सफल प्रोडक्शन हाउस ने Nazia Hassan को ब्लैंक चेक के साथ फिल्मों में नायिका के रूप में काम करने के लिए बहुत से ऑफर दिए, लेकिन उन्होंने सबका जवाब ना में किया। इनकार की वजह यह थी कि Nazia Hassan एक ऐसे परिवार से थी जहां शो बिजनेस और ग्लैमर को बुरा तो नहीं समझा जाता था, लेकिन इसे शिक्षा से बढ़कर नहीं माना जाता।
इसको दीवाने आहा आहा।
डिस्को दीवाने ने अपनी रिलीज के पंद्रह दिनों के भीतर प्लैटिनम टाइटल जीता और इसके तीसरे हफ्ते में यह खिताब डबल प्लैटिनम में बदल गया। यह एल्बम पाकिस्तान, भारत, ब्राजील, रूस, दक्षिण अफ्रीका, Philippines, Malaysia, Indonesia, Canada, Britain, West Indies और अमेरिका सहित चौदह देशों में टॉप टेन चार्ट में पहले नंबर पर रहा। दुनिया भर में इसकी एक करोड़ चालीस लाख कॉपियां बिकी थी, जो कि उस समय एक रिकॉर्ड था। उनका दूसरा एल्बम बूम बूम था और वो भी सुपरहिट रहा। इसके बाद उन्नीस सौ बानबे में तीसरा एल्बम यंग तरंग, चौथा एल्बम हॉटलाइन और उन्नीस सौ बानवे में पांचवा एल्बम कैमरा कैमरा आया था। नाजिया ने अपने छोटे से सिंगिंग कैरियर में कई गाने गाए थे। इसके अलावा नाजिया खुद गीत लिखती भी थी। नाजिया ने अमेरिकी स्कूल से ग्रेजुएशन करने के बाद लंदन से बिजनेस लॉ में डिग्री हासिल की। अपनी शिक्षा पूरी करने के बाद नाजिया संयुक्त राष्ट्र की विभिन्न परियोजनाओं के लिए काम करती रही, जिसमें उन्होंने वैश्विक महिला नेतृत्व योजना और राजनीतिक मामलों के विभाग में महत्वपूर्ण सेवाएं दी। वह बच्चों के अधिकारों और शिक्षा के लिए यूनिसेफ की ब्रांड एम्बेसडर भी रही।
नाजिया का सिंगर के तौर पर सफर बेहतरीन रहा और उन्होंने बहुत छोटी सी उम्र में काफी बड़ा नाम कमा लिया। लेकिन नाजिया की निजी जिंदगी कुछ खास नहीं रही। नाजिया ने तीस साल की उम्र में साल उन्नीस सौ पंचानबे में कराची के एक बिजनेसमैन इश्तियाक बेग से शादी रचाई थी। इश्तियाक एक कारोबारी थे। शादी के दो साल बाद नाजिया ने एक बेटे को जन्म दिया। नाजिया को महज तीस साल की उम्र में ही कैंसर हो गया था, जिसके बाद उन्होंने पांच सालों तक इस बीमारी के साथ जंग लड़ी। फिर पैंतीस साल की उम्र में तेरह अगस्त दो हज़ार को उनका लंदन के ही एक अस्पताल में निधन हो गया। उनका लंदन के एक अस्पताल में इलाज चल रहा था। इलाज के बाद उनकी सेहत में सुधार दिख रहा था। उन्हें लग रहा था कि डॉक्टर उन्हें घर जाने के लिए छुट्टी दे देंगे, लेकिन सुबह ही उनकी मां का फोन आ जाता है कि बेटी बुरी तरह से खांस रही है। कुछ मिनटों में उनकी सांसें उनका साथ छोड़ देती हैं।
कहा कि ज़ुहैब, मुझे लगता है कि मैं दो कैंसर से लड़ रही हूँ, एक तो मेरी मैरिज और एक जो मेरी इलनेस।
उनके भाई ने बताया कि वह जीना चाहती थी। उनकी मौत काफी दर्द में हुई। हैरानी की बात तो ये थी कि नाजिया के निधन से महज दस दिन पहले उनका तलाक हुआ था। दोनों के बीच कुछ भी ठीक नहीं चल रहा था। इस वजह से नाजिया ने इश्तियाक से तलाक ले लिया। नाजिया ने इलाज के दौरान आरोप लगाया था कि उनके पति उसे धीमा जहर दे रहे थे और उसके पति उनके साथ मारपीट भी करते थे। नाजिया ने आरोप लगाया कि उसे समय समय पर जहरीला पदार्थ दिया जाता था, जिससे धीरे धीरे उनके शरीर और आंतरिक अंगों को नुकसान पहुंचता था।
उसने कहा कि मेरे मेरे चाय में और मेरे खाने में इस बंदे ने मुझे डाल के दिया है आर्सेनिक।
नाजिया ने अपने वकीलों से कहा था कि उसकी मौत की स्थिति में पुलिस को जांच करने को कहा जाए। बाद में उनके वकीलों ने इस बारे में पुलिस को बताया और जांच शुरू हुई। गौरतलब है कि तेरह अगस्त दो हज़ार को Nazia Hassan की मृत्यु के बाद स्कॉटलैंड यार्ड की विशेषज्ञ टीम के नेतृत्व में फोरेंसिक जांच करके Nazia Hassan की मौत के कारणों को पता लगाया गया था। हालांकि यूनाइटेड किंगडम में अधिकारियों के रिकॉर्ड के अनुसार स्कॉटलैंड यार्ड की जांच में पाया गया कि नाजिया की प्राकृतिक कारणों से ही मृत्यु हुई थी। अधिकारियों ने Nazia Hassan के पार्थिव शरीर को पांच महीने बाद नौ जनवरी दो हज़ार एक को अंतिम संस्कार के लिए परिवार वालों को सौंप दिया।
स्कॉटलैंड यार्ड ने की है इन्वेस्टिगेशन के पाँच महीने के बाद वो इनकंक्लूसिव हुआ था।
जो थी उनकी।
जब उनका निधन हुआ तब उनका इकलौता बेटा अरीज हसन केवल दो या ढाई साल का था। अरीज का कहना है कि उनके दिल और दिमाग में उनकी मां की बस हल्की सी यादें हैं। वह मुझे चिड़ियाघर ले गई थी। उन्होंने कहा, मेरी मां को गोल्डन वॉइस और पॉप म्यूजिक की पायनियर के नामों से याद किया जाता है। मेरे पास भी उनके लिए एक नाम है, माँ। वह मेरी माँ थी। जब तक मेरी माँ इस दुनिया में रही, उन्होंने इंसानों की भलाई के बारे में सोचा और उनके अभावों को दूर करने की कोशिश की। मैं भी यह कोशिश जारी रखूंगा। तो दोस्तों, आप Nazia Hassan के बारे में क्या कहना चाहते हैं?
आपके पास Nazia Hassan से जुड़ी कोई और जानकारी हो तो अवश्य साझा करें। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगले वीडियो में मैं फिर फिल्मों, गीतों और फिल्मी हस्तियों के बारे में जानी अनजानी जानकारियां लेकर हाजिर हो जाऊंगी। तब तक के